ऑफ लीनियर इक्वेशन दी है, pair of linear equation two variable, ये पहली इक्वेशन है और ये दूसरी इक्वेशन है। हमें इन दोनों इक्वेशंस के लिए थ्री थ्री सॉल्यूशंस फाइंड करने और उसका फिर ग्राफ ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट इक्वेशन से स्टार्ट करता हूँ, जो इक्वेशन है two x plus four y equals to twelve. तो यहाँ से मैं इस इक्वेशन को in the form of x निकाल लूँगा, तो फोर वाई को मैं ले जाऊँ दूसरी साइड में, तो एक्स मेरे पास आ जाएगा twelve minus four y over two. तो यहाँ से अगर देखें तो और हम सिंपल कर सकते हैं इसको, टू कॉमन ले सकता हूँ मैं, तो ये मेरे पास आएगा, अगर मैं टू कॉमन ले लूँ तो two into six minus two y over two, two से टू कट जाएगा, तो ये मेरे पास आएगा x equals to six minus two y. अब मैं वाई की कोई भी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूँ यहाँ तो मेरे पास एक्स की वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो अगर मैं y यहाँ पे ज़ीरो पुट करता हूँ तो x मेरे पास आ जाएगा six minus zero which equal to six हो गया। अगर y मैं यहाँ पे वन पुट करता हूँ तो x मेरे पास आ जाएगा six minus two into one, तो हो जाएगा सिक्स माइनस टू, तो हो जाएगा फोर। और अगर y मैं टू सब्स्टिट्यूट करता हूँ यहाँ पे तो इसमें x equals to six minus two into two, तो सिक्स माइनस फोर जो मेरे पास टू आ जाएगा। तो मैं एक टेबल ड्रॉ कर लेता हूँ इस जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आ रही है कि क्योंकि मुझे ग्राफ भी ड्रॉ करना है, तो यहाँ पे x और y के लिए मैं टेबल ड्रॉ कर लेता हूँ। तीन वैल्यूज़ हैं, तो y की वैल्यू जब मैंने ज़ीरो पुट की है तो x की वैल्यू मेरे पास सिक्स आ गई। जब y की वैल्यू वन सब्स्टिट्यूट की थी तो x मेरे पास फोर आ गया, और जब y मैंने टू सब्स्टिट्यूट किया था तो y मेरे पास, x मेरे पास टू आया। अब ये ग्राफ के ऊपर बनाऊंगा, लेकिन पहले मैं दूसरी इक्वेशन को भी सॉल्व कर लूँ, फिर इकट्ठा ग्राफ ड्रॉ करते हैं। सेकेंड इक्वेशन है मेरे पास x plus two y equals to four, तो इसको मैं लिखूंगा x की फॉर्म में फोर माइनस टू वाई। तो यहाँ पे भी सेम y की वैल्यू अगर मैं ज़ीरो पुट करूँ तो x मेरे पास हो जाएगा, ये टर्म ज़ीरो हो जाएगी तो मेरे पास सिर्फ फोर आ जाएगा। अगर y मैं वन पुट करता हूँ तो x मेरे पास आएगा four minus two into one, two हो जाएगा, तो वो मेरे पास आएगा टू। और अगर मैं y की वैल्यू टू सब्स्टिट्यूट करता हूँ तो x मेरे पास आएगा four minus two into two, जो जाएगा four minus four equal to zero. तो इसके लिए भी मैं टेबल ड्रॉ कर लेता हूँ यहीं पे सेकंड इक्वेशन के लिए। तो इसमें भी x और y की वैल्यूज आ जाएंगी मेरे पास, x और y। तो जब x y मैंने ज़ीरो सब्स्टिट्यूट किया था तो y मेरे पास फोर आ गया, और जब y वन है तो x to हो गया, और जब y to है तो x मेरे पास ज़ीरो आ गया। अब ये तीन सॉल्यूशंस आ गए। अब मैं ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूँ इनके लिए। तो ये मेरे पास ग्राफ है, ग्राफ के ऊपर मैंने एक्सिस ड्रॉ कर ली है, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ये ओरिजिन है।
स्केल जो लिया है वो along x axis one one unit की है और अलोंग वाई एक्सिस भी वन वन यूनिट की है। तो फ़र्स्ट लाइन के लिए हम ड्रॉ कर लेते हैं। फ़र्स्ट लाइन में जब x six है तो y zero आएगा। X six का मतलब हो गया ये, हम यहाँ पे एक्स एक्सिस पे चलेंगे सिक्स पे, y zero है तो ये कोऑर्डिनेट बन गया। पॉइंट मेरे पास आ गया सिक्स कॉमा ज़ीरो। दूसरा है एक्स एक्सिस पे फोर है तो वाई वन आएगा। एक्स एक्सिस पे फोर चलूँगा तो वाई वन, तो ये पॉइंट बना, तो ये इसके कोऑर्डिनेट आ गए फोर और वन इसके कोऑर्डिनेट हो गए। Then to और टू मीन्स एक्स एक्सिस पे टू है तो वाई एक्सिस पे भी टू, तो ये आ गया मेरे पास टू कॉमा टू। अब मैं इसको स्केल के साथ मिला दूँगा तो ये स्केल के साथ इस तरह से बनेगा, ये एक स्ट्रेट लाइन आएगी क्योंकि जो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है वो एक स्ट्रेट लाइन आता है। तो इस तरह से आप ये लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। आप पेंसिल से ड्रॉ करिएगा। तो ये होगी मेरी पहली लाइन के लिए, और यहाँ पे लाइन लिख दूँगा मैं, जो फर्स्ट लाइन है ये बना two x plus four y equals to twelve, ये फर्स्ट लाइन के लिए हो गया। अब सेकंड लाइन के इसी तरह से कि जब मैं एक्स एक्स से फोर चलूँगा तो वाई ज़ीरो आएगा, तो ये फर्स्ट हो गया फोर ज़ीरो, इसी पॉइंट पे four comma zero. Then x axis पे टू चलूँगा तो वाई वन, एक्स एक्सिस पे टू है तो वाई वन, तो यहाँ पे आ गया, तो इसके कोऑर्डिनेट हो गए टू और वन। Then x axis पे ज़ीरो है तो y two, means x axis पे ज़ीरो तो वाई टू, तो पॉइंट यहाँ बना, जो कोऑर्डिनेट बनेंगे ज़ीरो एंड टू। अब इन तीनों पॉइंट्स को आप मिला दीजिए स्केल के साथ, तो ये भी एक स्ट्रेट लाइन बनेगी इस तरह से। तो ये हो गया आपका दूसरा लाइन ये, और इस एक्सिस का नाम है x plus two y equals to four. तो ये जो लाइन है वो इस इस इक्वेशन के लिए और जो फर्स्ट लाइन है वो इस इक्वेशन के लिए है। तो ये इसका ग्राफ और तीन सॉल्यूशंस के साथ जो इसका आंसर है, ये इसके थ्री सॉल्यूशन हो गए, पहली लाइन के, दूसरी लाइन के, और ये इनके लिए ग्राफ बन गया। Thank you.